And welcome to onlyias। स्वागत है आपका आज के एडिटोरियल डिस्कशन में। और मुझे पता है कि आप यहाँ सुमित सर को एक्सपेक्ट कर रहे थे, पर किन्हीं कारणों से आज वो सेशन नहीं ले पाएंगे, तो उनकी एब्सेंस में, क्योंकि हमें कंटिन्यूटी तो चाहिए ही, मैं ये सेशन कंडक्ट कर रहा हूँ। कल से फिर वो आएंगे और इस सेशन को कंटिन्यू करेंगे। आज की जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं वो बात करते हैं Geriatric Care के बारे में, Urban Water Problems के बारे में। तो चलिए इस डिस्कशन में इन्वॉल्व होते हैं। पहला जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज हम बात करेंगे वो है future of old times in India, यानी old age population, old age population और Geriatric Care जिसे हम कहते हैं कि एक जो आपका बुजुर्ग वर्ग है, जो एजिंग पॉपुलेशन है, उसके केयर में आप क्या कर रहे हैं, क्या पॉलिसीज़ हैं। दो इंपॉर्टेंट राइटर्स हैं इसके, जॉन रे और ईस्टर डफलो, बहुत प्रोमिनेंट राइटर्स हैं ये। और ये जो टॉपिक है वो आता है आपके GS Paper 2 के वेलफेयर सेक्शन के अंदर, जहाँ वल्नरेबल सेक्शन के लिए सेंटर या स्टेट कौन सी स्कीम्स लेके आती है, क्या उनकी प्रॉब्लम्स है, वो टॉपिक यहाँ से रिलेट करता है। क्योंकि बहुत प्रोमिनेंट राइटर्स है तो हमें पता होना चाहिए कि इन्होंने क्या बोला है। तो सीधी सी बात है, इन्होंने बात की है Old Age Population के ऊपर में। इंडिया पे जब भी बात होती है आप देखते हो India is a growing country, सब कहते हैं इंडिया हैज़ यूथ, इंडिया में वर्किंग एज पॉपुलेशन बढ़ रही है, इंडिया में एक डेमोग्राफिक डिविडेंड है, और इंडिया में फोकस होता है कि कैसे जो यूथ है उसको जॉब की ज़रूरत है, स्किल की ज़रूरत है। लेकिन कहा जाता है कि इंडिया में क्योंकि ज़्यादा Old Age Population नहीं है, इंडिया अभी एक मेच्योर कंट्री नहीं बनी है, मेच्योर इकॉनमी नहीं बनी है, इसलिए हमारा फोकस वहाँ नहीं रहता। लेकिन राइटर्स ये पुश करते हैं कि कैसे हमने देखा है कि post independence of India, India ने अपनी जो, जो अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, देख रहे हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी मतलब जितना आप जी सकते थे अगर आप पैदा हो रहे हैं इंडिया में, तो पहले वो थी अराउंड 32 ईयर्स, अब वो बढ़ के हो गई है 70 ईयर्स। तो एक बड़ा चंक है जो कि अब ओल्ड है और आपके देश में रह रहा है, और आपके देश में अब लोग ज़्यादा दिन तक जिएंगे तो ज़्यादा बुजुर्ग भी देखने को मिलेंगे। इसलिए कहा जाता है कि इंडिया में जो Old Age Population है उसका प्रपोर्शन बढ़ेगा, और बढ़ने के साथ साथ इंडिया में जो पॉलिसी मेकिंग है उसको भी चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इंडिया में पॉलिसी मेकिंग ओल्ड एज को इग्नोर करती है। इसका कारण दो है। एक, पहले ज़्यादा ओल्ड एज थी नहीं, देखा प्रपोर्शन मेजरली था, फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा थी, अभी फर्टिलिटी रेट कम हो गई है, रिप्लेसमेंट रेट के आसपास हम पहुंच चुके हैं 2.1 के आसपास। पहले बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी रेट थी, बहुत से बच्चों की मृत्यु भी होती थी, और हमारा फोकस प्राइमरीली होता था कि आप फर्टिलिटी रेट को कैसे कंट्रोल करो और जो नियोनेटल केयर है उसके ऊपर फोकस करो, प्राइमरी हेल्थ केयर पर फोकस करो। अब दूसरा ये था कि इंडिया में जो स्ट्रक्चर है ओल्ड एज का वो ऐसा था कि इंडिया में जॉइंट फैमिली सिस्टम हुआ करता है, अभी भी कुछ लेवल पर है पर अब टूट रहा है। जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये बच्चों की जिम्मेदारी होती थी, परिवार की जिम्मेदारी होती थी कि वो देखें जो भी एल्डरली लोग हैं उनके परिवार का, उनका ध्यान ठीक से रखा जाए। वही एक जॉइंट फैमिली एक सोशल और इकोनॉमिकल इंश्योरेंस का काम करती थी, क्योंकि परिवार अक्सर खेती में संलिप्त थे, एग्रीकल्चर में संलिप्त थे, तो वहाँ आवश्यकता नहीं थी किसी एडिशनल फोकस की पेंशन की। इंडिया की स्थिति भी ऐसी नहीं थी कि पेंशन सरकार दे पाए, तब स्ट्रक्चर अलग थे। अभी फैमिली स्ट्रक्चर टूट रहा है, ये जो एग्रेरियन इकोनॉमिक स्ट्रक्चर है वो टूट गया, अब लोग खेती की जगह शहरों में आके काम करते हैं, अर्बनाइजेशन हो रहा है। तो जॉइंट फैमिली सिस्टम के टूटने के बाद और इंडिया की इकोनॉमी के आगे बढ़ने के बाद और एक पॉपुलेशन के मैच्योर होने के बाद अब रिक्वायरमेंट है कि गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी मेकिंग को चेंज करे और Geriatric Care के ऊपर फोकस करे, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको सहायता की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, जिनके अंदर आपके आते हैं एल्डरली पॉपुलेशन, स्पेसिफिकली वुमेन जो डिफरेंटली एबल्ड हैं वो, और जो विडोज़ हैं, क्योंकि उनकी दिक्कत मल्टीफोल्ड होती है। एक तो अब वो भयंकर अकेलापन झेलते हैं, लोनलीनेस, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। अक्सर इंडिया में देखा गया है, जो जेपाल का सर्वे भी इसमें कोट किया गया है with the state government of Tamil Nadu, तो उसके साथ अगर हम कंक्लूड करें उसके हिसाब से तो अराउंड इंडिया के 70% जो एल्डरली पॉपुलेशन है वो माइल्डली डिप्रेस्ड है, क्योंकि अकेलापन है, डिजिटल डिवाइड है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी नहीं रहती। तो ये सब तो रीजन है। अगर आपको मैं पूछूं कि भाई इसको कैसे सुधारा जाए तो आप क्या कहोगे? आप कहोगे गवर्नमेंट पॉलिसी को सुधारने के लिए एक काम करना चाहिए कि पहले Geriatric Care सेंटर खोलने चाहिए, ओल्ड एज होम्स खोलने चाहिए जहां उनका ख्याल रखा जा सके, जहां वो रह सके, और policy making old age enabled करनी चाहिए। फॉर एग्जांपल जापान में अगर आप किसी बैंक में जाते हैं ना तो वहाँ सभी प्रकार के कॉन्टैक्ट लेंस रखे होते हैं, तीन तरह के चश्मे, सॉरी कॉन्टैक्ट लेंस नहीं, तो क्योंकि उन्हें पता है काफ़ी लोग ऐसे आते हैं जिनको चश्मे की ज़रूरत है, तो वो घर से कोई चश्मा भूल सकता है, तो बैंक में उन्हें कुछ पढ़ना होगा तो दिखेगा नहीं, तो वह चश्मे रखे होते हैं ताकि आप आके पढ़ लो। तो इट्स अ बेसिक स्टेप जो ध्यान रखता है कि ओल्ड एज पॉपुलेशन है हमारी जिनको आवश्यकता है। इंडिया में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन इंडिया में भाई ये सब करने में ना Geriatric Care, old age pension, सब ये सब ओल्ड एज केयर होम्स खोलने में सब बहुत टाइम लगेगा। जल्दी क्या हो सकता है? जल्दी आप काउंसलिंग सेंटर्स भी तो नहीं खोल सकते जो डिप्रेस्ड है उनके लिए। जल्दी ये हो सकता है कि आप थोड़ा सा कैश प्रोवाइड कर दो, थोड़े से पैसे उनको प्रोवाइड कर दो, बेसिक हेल्थ दे दो, जो अगर आप एक पेंशन दे दो तो उससे हो जाती है। तो क्या इंडिया में भी पेंशन नहीं है, मेरा सवाल। तो स्कॉलर्स भी कोट करते हैं, आपको भी पता है कि अभी हाँ इंडिया में पेंशन है। इंडिया में एक फेमस सेंट्रल प्रोग्राम है, नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम, किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये? रूरल मिनिस्ट्री के अंदर आता है ये। पर यहाँ पेंशन कितनी मिलती थी? दो सौ रुपये, अब बढ़ा के आठ सौ रुपये कर दिए। तो इतनी सी पेंशन से क्या काम चलेगा किसी का? और राइटर्स यही कोट कर रहे हैं कि भाई ये जो आपकी पेंशन है बहुत कम है और आपको कोशिश करनी होगी कि आपकी जो एल्डरली पॉपुलेशन है उसके लिए आप एक यूनिवर्सल पेंशन का स्कीम कुछ ला सको तो बेहतर है। अभी वर्तमान में दो सौ की जो पेंशन थी सेंट्रल लेवल की, क्योंकि एन एस ए पी जो है नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम, ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो ये कम है। तो इसको साथ साथ बढ़ाने के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स कई तरह के अपने खुद के भी पेंशन लाती है ताकि हज़ार पंद्रह सौ तक लोगों को मिल पाए, ताकि उनका थोड़ा सा भला हो पाए। ये तो बात ठीक है, लेकिन इनका मानना है कि भाई अगर आपको नेशनल लेवल पे इतने बड़े पॉपुलेशन के हिस्से को केटर करना है तो रिक्वायरमेंट है कि आप कोई नेशनल लेवल पे ऐसी स्कीम लेके आओ।
वर्तमान में अगर आप देखो, जो एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि कितने परसेंट पॉपुलेशन इंडिया का एक सिक्सटी ईयर्स एंड अबव हो जाएगा, तो वो 18% होने की संभावना है बाय two thousand twenty six, twenty, thirty six, sorry. अभी कितना था 2011 में 9% के आसपास था। ये डेटा है नेशनल कमीशन पॉपुलेशन का। तो ये इन्होंने कहा कि भाई इतनी पॉपुलेशन आपकी ग्रो करेगी, आपको पॉलिसी मेकिंग में चेंजेस की रिक्वायरमेंट है। अभी ऑलरेडी जो आपकी स्टेट गवर्नमेंट की पेंशन स्कीम्स चल रही हैं उनमें दिक्कत क्या है, जब भी आप कहते हो कि आप सबको प्रोग्राम दो, जब सबको एक सहायता दो, उसे कहते हैं यूनिवर्सल स्कीम। यूनिवर्सल प्रोग्राम की खास बात ये होती है कि उसमें कोई एक्सक्लूजन एरर नहीं होता। होता तो है भाई पर उतना नहीं होता। एक्सक्लूजन इंक्लूजन पहले देखिए होता क्या है, एक होता है एक्सक्लूजन एरर, एक होता है इंक्लूजन एरर। कुछ लोग ऑटोमेटिकली एक्सक्लूड हो जाते हैं, कुछ लोग इंक्लूड नहीं हो पाते, इसलिए दिक्कत आ जाती है। फॉर एग्जांपल अगर कोई स्कीम है जो बीपीएल फैमिली को केटर कर रही है, तो कुछ लोग हो सकता है बीपीएल हो पर उनके पास कागज़ नहीं है, ठीक है, तो वो आना चाहते हैं पर उनके पास कागज़ नहीं है, कोई और दिक्कत है, तो वो इंक्लूजन की वजह से चले गए। कुछ लोग, एक ऐसा क्लॉज होता है जिसकी वजह से ऑटोमेटिकली कुछ लोग एक्सक्लूड हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल तमिलनाडु में एक क्लॉज है कि अगर आपके परिवार से कोई बेटा बाहर कमा रहा है फैमिली मेम्बर, तो आप फिर एक्सक्लूड हो जाएंगे। तो वो एक्सक्लूजन एरर आ जाता है जिसमें कई लोगों को रिक्वायरमेंट होती है फिर भी बाहर छूट जाते हैं वो। तो जो बीपीएल को भी केटर कर रही है जो स्कीम, वहाँ देखा गया कि जो Old Age Population है वो हो सकता है कि ऐसे घर से आती हो जो बीपीएल में ना हो, पॉवर्टी लेवल से अच्छी स्थिति हो उनकी, पर जो बुजुर्ग हैं, जो विडोज़ हैं वहाँ की, उनको रिक्वायरमेंट हो असिस्टेंस की, क्योंकि पैसा उनके पास नहीं जाता। तो एक रिक्वायरमेंट है एक यूनिवर्सल पेंशन स्कीम की, ताकि जो एल्डरली पॉपुलेशन है वो अपने आप को बेहतर तरीके से जी सके, भविष्य अपना सुधार सके, और एक जो उन्होंने जीवन जिया है देश की सेवा में या जो इकोनॉमी में योगदान दिया है उसके बदले में कुछ तो कंपनसेशन उन्हें मिले, जिसकी इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन भी है, राइट टू लाइफ के अंदर भी बात की गई है ये, ठीक है। तो अगर आप देखें, जैसे मैंने बोला डिप्रेशन का केस बढ़ रहा है और ये अक्सर जो है अनडायग्नोज्ड रहता है। स्पेसिफिकली जो इसमें ज़्यादा समस्या होगी वो होगी वुमेन को और विडोज़ को। ये loneliness, poor health, lack of financial access की वजह से आपका जो डिप्रेशन का स्केल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इनकी हार्डशिप बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप एक सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम जो आपका है इसको रिवैम्प करो। रिवैम्प करके आप कोशिश करो कि ये बढ़े। एक तो आपने जो असिस्टेंस दे रखा है कम है, दूसरा इसमें इंक्लूजन प्लस एक्सक्लूजन एरर है। अगर आप इसको यूनिवर्सल बना देते हो तो होगा क्या, इनका कहना है कि गवर्नमेंट का जो एक्सपेंडिचर है वो काफ़ी बढ़ेगा। जो नॉर्मली कहा जाता है कि शायद दस हज़ार करोड़ तक इंडिया का सेंट्रल गवर्नमेंट का एक्सपेंशन पैसे का बढ़ जाए। आप बढ़ा दोगे अगर पेंशन तो आपका जो एक्सचेकर पे खर्चा है वो अराउंड दस हज़ार करोड़ तक बढ़ जाएगा। पर अगर आप कंपेयर करो तो ऑलरेडी गवर्नमेंट चालीस हज़ार करोड़ स्पेंड कर रही है on pension of public employees. तो अगर आप देश भर में यूनिवर्सल स्कीम लाते हो ऐसा कुछ, तो उससे एक तो एक्सक्लूजन एरर खत्म होगा, इंक्लूजन एरर कम हो जाएगा, और एक बड़ा पॉपुलेशन का चंक जो किसी वजह से ये एक्सेस नहीं कर पा रहा है वो एक्सेस कर पाएगा, क्योंकि ऑलरेडी अभी जो है वो टारगेट करता है। क्या टारगेट? कि आप एक पर्टिकुलर कैटेगरी से होने चाहिए, बिलो पॉवर्टी लेवल या कुछ भी हो सकता है वो। उसके लिए आपको प्रॉपर पेपर वर्क चाहिए, वो सब लेके आप पहुँचें, चीज़ें आप सही कर पाएँ। किसी व्यक्ति के पास जो एल्डरली है व्यक्ति अभी सेवेंटी प्लस एज का है, उन व्यक्ति के पास उतनी एजुकेशन होगी क्या? क्या उनके उतने पेपर्स इंटैक्ट होंगे? क्या उनके पास वो एक्सेस होगा? और चीज़ें धीरे धीरे डिजिटाइज भी हो रही हैं, तो ये बड़ी समस्या का सबब है कि भाई उनके पास तो वो फैसिलिटीज़ ही नहीं है। तो इसलिए Geriatric Care में हमें कोशिश करनी चाहिए कि अगर हम एक यूनिवर्सल पेंशन स्कीम ला पाएँ तो वो सहायता कर पाएगा इनकी। और अगर ऑलरेडी आपको जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अलग स्कीम चला रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट अलग अलग स्कीम चला रही है, तब जाकर भी आप ढंग से आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, तो इसके लिए रिक्वायरमेंट है कि आप एक सिंपल ट्रांसपेरेंट स्कीम लेके आओ जो टारगेट के साथ ओरिएंटेड ना हो, ये एक यूनिवर्सल स्कीम हो। और ये इसके अलावा यहाँ आर्टिकल में बातें इतनी की गई हैं, पर हमें ये भी सीखना चाहिए इससे कि हमें फोकस करना चाहिए कि मेंटल हेल्थ के ऊपर। तो अगर ओल्ड एज होम्स इंडिया में खुलू शुरू हो सके जिसमें प्राइवेट सेक्टर इंक्लूड हो रहा है, कुछ इन्वेस्टमेंट वहाँ से भी आई है, अगर आप उनकी काउंसलिंग की व्यवस्था कर पाओ हेल्थ के सेंटर्स में या फिर स्कूल्स में उनकी जो एक्सपर्टीज़ है उनका कुछ, उनसे कुछ हेल्प ले पाओ। अक्सर ये वॉलंटरी होता है क्योंकि वो चाहते हैं कोई उनसे बात करे, किसी के साथ अपनी स्टोरी शेयर करे, तो एक बहुत बड़ा नॉलेज बेस है जिसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये सब चीज़ें भी एडिशनली इंपॉर्टेंट है इंडिया की पॉलिसी मेकिंग में, स्पेसिफिकली Geriatric Care को देखते हुए, ताकि हम और ज़्यादा अपनी इस बड़े पॉपुलेशन के हिस्से का ख्याल रख पाएँ जो कि आगे जाके और एक्सपेंड करेगा, कम तो होगा नहीं, धीरे धीरे लोग और बूढ़े होंगे। तो रिक्वायरमेंट है एक इंपॉर्टेंट पेंशन स्कीम की। तो अभी जो सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है, एक उनका बजट कम है, बहुत कम असिस्टेंस मिल रही है, वो काफ़ी बाइफर्केटेड है, उनमें काफ़ी ज़्यादा एरर्स हैं, तो ये एक्सक्लूड करने के लिए यूनिवर्सल की उन्होंने बात करी है। जैसे बताया तमिलनाडु के केस में उन्होंने बताया चालीस परसेंट, चालीस हज़ार करोड़ का एक खर्च तमिलनाडु को आएगा अगर वो सबको पेंशन और रिटायरमेंट बेनिफिट्स देते हैं, जो कि एक परसेंट ऑफ पॉपुलेशन है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत सुधार हो सकता है वहाँ के जनता में। तो अब हालांकि एक ट्रांजिशन तमिलनाडु में देखने को मिला, इस आर्टिकल में ये भी बात की गई है कि तमिलनाडु जो कंसिडर किया जाता है एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेट, वहाँ पर साउथ इंडिया में सबसे बुरी स्थिति इन्हीं की है। एटलीस्ट विडोज़ को और जो डिफरेंटली एबल्ड हैं एल्डरली, उनको यूनिवर्सल पेंशन इस साउथ इंडिया में मिलती है अपार्ट फ्रॉम तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जैसे एडवांस लुकिंग स्टेट की अगर स्थिति है तो बाकियों का क्या हाल हो सकता है, ये हमें सोचना चाहिए। बाकी साउथ के स्टेट ऑलमोस्ट यूनिवर्सल आपका पेंशन कवरेज देते हैं, और अगर आप इंडिया लेवल पे देखो ना तो इवन 0.005% के आसपास जीडीपी एक्सपेंडिचर इंडिया करता है इसमें, जहां बहुत स्कोप है, रिक्वायरमेंट है इसे ग्रो करने की। तो ये कहानी थी ओल्ड एज केयर की और old age policy making shift की जो ज़रूरत है गवर्नमेंट को करने की। अगला आर्टिकल बात करता है Water Crisis के बारे में। Water Crisis ये पेपर 3 से रिलेटेड है, कंजर्वेशन, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और डिग्रेडेशन के ऊपर। यहाँ अगर आप देखें तो आपने पढ़ा है कि इंडिया में Water Crisis है, काफ़ी टाइम से पढ़ा है। Water Crisis है, कहाँ क्या कोट करें, क्या आपके पास कोई लिस्ट है, क्या टॉपिक्स है, क्या प्रॉब्लम्स है। अगर Water Crisis है तो दो तरह की है, एक तो नेचुरल, नेचुरल इस तरह की जैसे आप बात करो पेनिनसुलर इंडिया की, तो यहाँ जो रिवर्स है वो साल भर नहीं बहती, तो वहाँ ऑलरेडी पानी की शॉर्टेज रहती है। अगर आप राजस्थान की बात करो, वहाँ एक नेचुरल वाटर की शॉर्टेज हमेशा से रही है, ठीक है। फिर एक है man made. Man made water shortage कैसी होगी? ये उन एरियाज में होगी जहाँ रेन सफिशिएंट हुआ करती थी, लेकिन आपने पॉपुलेशन ग्रोथ इतनी ज़्यादा वहाँ पर कर दी है, पॉपुलेशन कंसंट्रेशन इतना ज़्यादा कर दिया है, वहाँ से वाटर सोर्सेज इस तरह निकाल लिए हैं कि वहाँ पर अब Water Crisis आ गई है। फॉर एग्जाम्पल अर्बन सेंटर्स, अभी आप देखो तो जो इलाकों में पहले पानी की दिक्कत नहीं भी हुआ करती थी, ईस्टर्न इंडिया में, वहाँ भी अब पानी की समस्या आ गई है क्योंकि वहाँ पॉल्यूशन फैल गया है और क्लाइमेट चेंज की वजह से और रैपिड अर्बनाइजेशन की वजह से। यहाँ बात की गई है कि जो मैन मेड आप Water Crisis का कंपोनेंट देख रहे हो उसको कैसे सुधारा जा सकता है। स्पेसिफिकली अर्बन एरियाज जब डेवलप होते हैं तो उनकी वाटर रिक्वायरमेंट किस तरह से बढ़ती है। हम जनरली सोचते हैं कि कोई भी इलाका है वहाँ एक ज़मीन से पानी निकालना, ग्राउंड वाटर एक्सप्लोरेशन करना प्राइमरी एम होता होगा किसी अर्बन सेंटर का। लेकिन देखा गया, चाहे आप दिल्ली की बात करो चाहे किसी भी अर्बन सेंटर की बात करो, वहाँ पहले पॉइंट में वो कोशिश करते हैं कि जितना भी ग्राउंड वाटर है वो उसको निकाल लें, उसके बाद वो आसपास का जो एक्विफायर है, कोई झील है, कोई तालाब है, वहाँ से पानी सप्लाई अपने शहरों के लिए लाते हैं। फिर एक पॉइंट ऐसा आता है कि जब वो शहर बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका होता है तो आसपास के डिस्ट्रिक्ट के गांव के भी वाटर सोर्सेज को से पानी निकाल के शहरी जगहों पर पानी पहुंचाता है, जबकि इन इलाकों में जहां पर गांव है, जहां से पानी सप्लाई होता है, वहां की जनता का बुरा हाल होता है। ये देखा गया है स्पेसिफिकली अगर आप महाराष्ट्र की बात करो, वहाँ काफ़ी टाइम से न्यूज़ में रहता है, मुंबई के आसपास के गाँव का बुरा हाल है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ डिस्कस की गई हैं कि इसको रिक्वायरमेंट है चेंज करने की। सबसे पहली बात, किसने किसने बोला Water Crisis आ रही है, तो एक यूएन की वाटर रिपोर्ट है 2022 में, उसने कहा था कि ये ग्लोबल कंसर्न है। फिर इसी के हिसाब से एक वाटर डे मनाया गया, coping with water scarcity in 2007। We saw similar NITI Aayog की रिपोर्ट जहां उन्होंने कहा था कि इंडिया में 600 million people are living in water stress scenario और they will be water stressed. फिर आप और देखो तो एक global drought and risk and water stress map है जिसमें बोला गया कि इंडिया का वेस्टर्न, सेंट्रल और peninsular India highly water stressed है और वाटर स्कार्सिटी फेस कर सकता है। ये रही कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स की बात, नीति आयोग की रिपोर्ट जिसने कहा था 600 मिलियन लोग एक्यूट वाटर शॉर्टेज फेस कर सकते हैं और उनमें से कुछ तो कर ही रहे हैं। तो ये जो कहानी है ये क्यों है, तो जैसे मैंने बताया इसकी वजह क्या है, एक अर्बनाइजेशन, दूसरा वाटर मैनेजमेंट इश्यूज, तीसरा पॉपुलेशन, चौथा क्या देख रहे हैं, क्या वजह है, पॉल्यूशन। अब देखिए मैंने पॉल्यूशन और वाटर मैनेजमेंट को अलग अलग क्यों लिखा है कि देखिए वाटर मैनेजमेंट ऐसा होता है कि अगर आप आसमान से पानी गिर रहा है उसको कंजर्व कर पाए, it will solve a lot of problems for you, पर आप वो नहीं कर रहे, that is a part of water management issue. आपकी जो नदी है उनका बहुत सारा पानी वेस्ट चला जा रहा है, that's a water management issue. आपके शहर में फ्लड्स आ रहे हैं because of water management issue. जब फ्लड्स आते हैं तो पानी के जो एक्वाफायर्स हैं वो पॉल्यूट हो जाते हैं। ऐसा नहीं कि पानी आ गया बाढ़ में तो पानी भर जाएगा हर जगह, वो पानी बुरा होता है क्योंकि वो ऑलरेडी दूषित होता है। पॉल्यूशन एज पर से जो मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ बात आती है urban population, urban pollution, rural pollution, जिसमें आप इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन की बात करो, जो रिवर में आप डिस्चार्ज करते हो वेस्ट, जो आपका सीवेज ट्रीटमेंट है वो नहीं हो पा रहा, अर्बन वेस्ट जो क्रिएट हो रहा है उसकी बात हो रही है, जो आपके वाटर सोर्सेज को पॉल्यूट कर रहा है, जो ग्राउंड वाटर पॉल्यूशन फैल रहा है उसकी बात हो रही है। तो यहाँ पर देखा गया कि इंडिया में जो वाटर स्कैर्सिटी है ये सब की वजह से होती है, लेकिन इन सब पॉल्यूशन की वजहों से क्या होता है, एक कंपटीशन स्टार्ट होता है जिसे हम कहते हैं सेक्टोरल और regional competition for water transfer between urban and rural people. और ये एक ग्लोबल कंसर्न है क्योंकि एक देश के दोनों नागरिक हैं, अर्बन भी रूरल भी, लेकिन अब रूरल व्यक्ति का पानी वहाँ से उठाकर अर्बन व्यक्ति को दे जा रहे हो तो वो उसके जीवन के लिए कितना खतरनाक है और उसकी एज ए सिटीजन उनके अगेंस्ट जाता है। तो trans boundary transfer of water, trans boundary transfer of water कैसे होता है, इसमें मैंने बताया कि आप शहरी इलाकों को पूरा करने के लिए बाहर के इलाके का पानी वहां लाते हो। ये कहा जा रहा है कि 12% दुनिया की जो लार्जेस्ट सिटीज है उनका डिपेंडेंस है इंटर बेसिन ट्रांसफर पर, कि किसी और जगह का पानी उन तक पहुंच रहा है। ये जो समस्या है इसके तीन कैटेगरीज हैं जिससे रिस्क एसोसिएटेड है। एक है बायोफिजिकल, सोशियो इकोनॉमिक और गवर्नेंस वाले। इंडिया में बहुत ज़्यादा बायोफिजिकल और सोशियो इकोनॉमिक रिस्क है इस वाटर ट्रांसफर का, जो आप एक जगह से पानी ले जाके दूसरी जगह प्रोवाइड करा रहे हैं। क्या बायोफिजिकल रिस्क है? अब देखिए इंडिया में अर्बन पॉपुलेशन कितनी है, 50% से ऊपर है क्या? नहीं, इंडिया में अराउंड 34% के आसपास है। ये कहा जा रहा है कि बाय 2030 और 2050 इंडिया की अर्बन पॉपुलेशन 50% को क्रॉस कर जाएगी। दुनिया भर की हो चुकी है 50% से ऊपर, ठीक है। लेकिन इंडिया बहुत जो पॉपुलेशन की रोट ग्रोथ रेट है कम है अर्बनाइजेशन की, पर फिर भी ड्यू टू दिस अभी अराउंड 40% के आसपास हम टच करने वाले हैं। फिर भी अभी जो अर्बनाइजेशन है वो जब उसी रेट पर होता रहेगा तो एक मेजर सेक्शन है जो कि अर्बन इंडिया में शिफ्ट करेगा फ्रॉम रूरल एरियाज। शहर पे बहुत ज़्यादा बोझ पड़ने वाला है, उनकी रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए आपको बहुत सारा वाटर सप्लाई चाहिए, और ये वाटर सप्लाई करने के लिए आप कैसे लाओगे पानी? जैसे मैंने बोला पहले आप फोकस करते हो जब सिटी स्मॉल है तो ऑन Basic water supply, ground water निकाल लिया, आसपास कुछ है झील वील उससे काम चला लिया। जैसे जैसे बढ़ता जाता है आप सरफेस वाटर पे डिपेंडेंट होने लगते हो कि कोई एक्वाफायर हो, कोई और रिवर हो, कोई वाटर सोर्स हो, वहाँ से आप और दूर जा जाके पानी सप्लाई करना शुरू करते हो, पाइप वाटर सप्लाई, और सरफेस वाटर पे आपकी डिपेंडेंस बढ़ जाती है। वो सरफेस वाटर जिसकी मेंटेनेंस कहीं और हुई पड़ी होती है, जिसका सोर्स कहीं और हुआ होता है। जनरली मान लो यहाँ नदी बह रही है, सरफेस वाटर है और इसका यूजेज यहाँ हो रहा है, चलो सिंचाई के लिए हो रहा है या किसी और काम के लिए हो रहा है, तो कुछ हिस्सा इसका दोबारा ग्राउंड वाटर में जाता है और मेन सोर्स में चला आता है, है ना। अगर ये सरफेस वाटर इसके आसपास यूज़ हो रहा है तो एक नेचुरल जो इकोसिस्टम है वो कंजर्व रहता है। अब यहाँ से पानी लेके मैं इसको यूएसए पहुँचा दूँ तो क्या वहाँ से पानी निकल रहा है, आने की बारिश होगी पर एक्वाफायर में पानी कितना भर पाएगा उतना क्या क्या सस्टेन कर पाएगा? नहीं, it will not be natural. So that is the issue. City based water supply अब ऐसा हो गया कि जो बेसिन है उससे बाहर से आप पानी ला रहे हो, इंटर स्टेट ट्रांसफर कर रहे हो। तो हमने देखा था वाटर ट्रेन चली थी जब महाराष्ट्र में क्राइसिस आई थी, तो वाटर ट्रेन पानी भर भर के आप ट्रेन से ले गए, ठीक है, लेकिन वो आपको सोल्यूशन नहीं हो सकता। सोल्यूशन ये हो सकता है कि वहाँ की आप एरियाज को डेवलप करो टू कंजर्व वाटर। इसमें अहमदाबाद का एग्जाम्पल ये लेते हैं कि जहाँ एग्जाम जहाँ एट्टी परसेंट जो वाटर है वो नाइनटीन एटीज़ तक ग्राउंड वाटर से निकलता था। उसके बाद जब इनको दिखा कि भाई बहुत ज़्यादा सूख चुका है ग्राउंड वाटर, अराउंड 67 मीटर्स तक जब एक्वाफायर की डेप्थ हो गई, तब इन्होंने सारा पानी नर्मदा से लेना स्टार्ट किया, कनाल से वाटर शिफ्ट होना इनका स्टार्ट हुआ। और हमें पता है नर्मदा के बाद कितनी समस्या हुई थी, वो क्राइसिस कितनी ज़्यादा समस्या समस्याजनक थी, और ग्राउंड वाटर धीरे धीरे करके और कम होता चला गया, वो और बाकी राज्य बड़े शहर भी हैं वो भी सरफेस वाटर पर शिफ्ट कर गए। देखो अब बात यह है, सरफेस वाटर भी कनेक्टेड है ग्राउंड वाटर से, है या नहीं? जैसे मैंने एक्सप्लेन किया वहाँ, आप सरफेस वाटर निकाल रहे हो, इट डजेंट मीन कि सिर्फ सरफेस वाटर जा रहा है, ग्राउंड वाटर भी इम्पैक्ट होता है। और इसकी वजह से जब वहाँ पानी घटने लगता है तो किसानों के पास पानी होगा नहीं इरिगेशन के लिए, और जो गांव के लोग हैं उनके बीच में एक प्रॉब्लम क्रिएट होगी, एक डेप्रिवेशन की भावना आएगी, it will lead to rural urban clashes. अब क्योंकि आपकी इतनी सारी पॉपुलेशन अर्बन एरिया में ऑलरेडी रह रही है, तो आप कैसे भाई उनको पानी नहीं दोगे? पर बात यह भी है कि इंडिया में देखा चाहे जॉब्स की बात हो चाहे रेजिडेंसी की बात हो, सन ऑफ सॉइल थ्योरी बहुत ज़्यादा फेमस है कि भाई अगर आप इस शहर के हैं तभी आप यहाँ रहिए, वो थ्योरी तो ठीक है, लेकिन जिस दिन ये थ्योरी आ गई कि भाई हमारा पानी है हम ही यूज़ करेंगे, आपको नहीं लेने देंगे जब तक हमारी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो जाती, तो फिर क्या होगा? गवर्नमेंट इसके बारे में सोच नहीं रही है। सो इट्स वेरी एसेंशियल कि इसका कुछ निराकरण किया जाए। नागपुर चेन्नई की बात भी यहाँ आर्टिकल में की गई है, जहाँ पर वाटर स्कैसिटी जैसी जैसी बढ़ रही है क्लाइमेट चेंज की वजह से, और, और वैसी वैसी और समस्याएं झेलनी पड़ेगी हमें। हमें पता है साउथ इंडिया में ऑलरेडी जो मेजर रिवर है, चाहे कावेरी की बात कर ले उसके पास भी विवाद है, कर्नाटक तमिलनाडु के विवाद अलग चलते रहते हैं, तो वो जो विवाद है वो और ज़्यादा बढ़ेंगे अगर हमने ढंग से बस इस रूरल अर्बन ट्रांसफ़र को जारी रखा।
कि रूरल पानी आप अर्बन एरियाज में भेज दो ताकि उनकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए, लेकिन इससे चीज़ें सॉल्व नहीं होंगी। ऑलरेडी जो वाटर रीट्रांसफर भी हो रहा है, मैनेज भी हो रहा है, वो ग्रे वाटर है जिसका आप यूज़ नहीं कर सकते, वाटर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ा पड़ा है। तो गवर्नमेंट का वाटर रिसोर्स से घटता ही चला जाएगा। तो इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप वाटर मैनेजमेंट और वाटर कलेक्शन दोनों पे काम करो। जहां आप हार्वेस्ट कर सकते हो वाटर को वहां आप हार्वेस्ट करो, और जो मैनेजमेंट है उसके ऊपर काम करो। यहाँ रिक्वायरमेंट ये है कि गवर्नेंस के लेवल पे अगर हम चेंजेस लाएं, अगर हम इंटीग्रेटेड प्लानिंग करें, अगर आपको पता है कि एक वाटर सोर्स है किसी रूरल इलाके में जिसका इस्तेमाल एक अर्बन सिटी की रिक्वायरमेंट के लिए होने वाला है, तो क्यों ना अगर उस अर्बन सिटी की म्यूनिसिपैलिटी का बहुत सारा बजट है या उनके पास बहुत सारा गवर्नेंस बजट है, rather than waiting for that aquifer to dry out, rather than waiting कि वो लोग हथियार उठा के खड़े हो जाएं, आप क्यों नहीं कुछ हिस्सा उसकी गवर्नेंस का इन्वेस्ट करें एक बेसिन डेवलपमेंट में, जिससे जो रिजर्वेयर वहाँ आसपास हैं, जो वो रूरल इलाके हैं, उनमें भी इंटीग्रेटेड ग्रोथ हो। अगर उनके किसानों को आप या फिर उनके जो रूरल इकॉनमी है उनमें कुछ सपोर्ट कर पाओ फ्रॉम that budget, या फिर इंटीग्रेट कर पाओ उनकी इकॉनमी को अपनी इकॉनमी के साथ, ताकि जो अर्बन एरिया की उसकी ग्रोथ से रूरल एरिया की ग्रोथ भी बढ़े, साथ साथ उनको दिखे कि we are getting the help और the support which is given by the urban centres, तब जाके जो गवर्नेंस चैलेंज है वो भी कम हो जाएगा। तो वो आप इसको सॉल्व कर सकते हो एक कैचमेंट बेस्ड अप्रोच के साथ, एक सिस्टम अप्रोच के साथ, जिसे इंटीग्रेटेड अप्रोच है जो सबको साथ लेकर चले। वरना ये वही सिस्टम हो जाएगा जो अभी हम ट्राइबल्स के साथ देखते हैं कि भाई उनकी ज़मीनों का ही सब कुछ आप उठा के शहरों में ला रहे हो, उनको ही बिजली नहीं मिल रही है। तो वो चीज़ें सॉल्व करने के लिए हमें एक इंटीग्रेटेड अप्रोच रखने की ज़रूरत है, जिसकी बात ऑथर यहाँ पर कर रहे हैं। इसके लिए और, और क्या स्टेप्स ले सकते हैं, जैसे मैंने बोला कि आप एक इंटीग्रेटेड अप्रोच लो। इंटीग्रेटेड अप्रोच में सिर्फ वाटर मैनेजमेंट नहीं, आप इन्वेस्टमेंट, आप कैसे को फंक्शनिंग, को एग्जिस्टेंस पे फोकस कर सकते हो, उनकी इकोनॉमी में सपोर्ट कर सकते हो। कैचमेंट एरिया पर जो लैंड, जो, जो लैंड है रूरल एरियाज का जिनको इरिगेशन की ज़रूरत है, वहाँ पर अगर आप एडिशनल सपोर्ट दे पाओ ताकि एक पार्टनरशिप डेवलप हो अर्बन रूरल एरियाज के बीच में, जो जिससे पानी ले रहा है उसको कुछ हद तक सपोर्ट भी करे, क्योंकि उनका बजट बहुत बड़ा होता है अर्बन सेंटर्स का, और हमें पता है कि पंचायत का तो कुछ बजट ही नहीं होता। So this can be a way out. Institutional strengthening की बात है कि एक फ्लेक्सिबिलिटी आप रीजनल लेवल पे कैसे वाटर एलोकेट होगा, किस तरह से उसको रिजुविनेट किया जाएगा वाटर सोर्स को। तो ये तरीका है जिसके थ्रू हम वाटर रिसोर्सेज को और ज़्यादा मैनेज कर सकते हैं, बेटर बना सकते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो इस आर्टिकल में रेज किए गए थे। अगला आर्टिकल है इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में जो इंडिया फेस कर रहा है इन गलवान वैली के आसपास, जहां चाइना के साथ इंडिया के लगातार विवाद बने हुए हैं। एससीओ में मीटिंग है, जी ट्वेंटी में मीटिंग है इंडिया और, अ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर और चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के बीच में। समस्याएं क्या हैं, हमें पता है कि क्लैशेस हुए हैं और उसके बाद से इंडियन प्राइम मिनिस्टर और चाइनीज प्रीमियर के बीच में बात नहीं हुई है। अभी रिसेंटली ये देखा गया कि डिसएंगेजमेंट बढ़ गई है। एंगेज मतलब जो आमने सामने सिपाही खड़े होते हैं बंदूकें तान के, वो थोड़े थोड़े पीछे खिसके हैं। इस आर्टिकल को डिस्कस करने से पहले एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है समझ लेना कि Chinese tactics of सलामी, सलामी टैक्टिक्स। सलामी टैक्टिक्स इस तरह काम करती है कि भाई मेरी ये ज़मीन है, ठीक है, ये मेरी ज़मीन नहीं है, सॉरी, ये आपकी ज़मीन है, मैं चाहता हूँ इस पर कब्जा करना, मैं यहाँ से आऊँगा और यहाँ तक पहुँच जाऊँगा, यहाँ तक कब्जा कर लिया। आप आओगे लड़ने की भाई मेरी ज़मीन पे कब्जा कर लिया आपने, यहाँ तक मैंने कब्जा कर लिया, फिर होगा ठीक है ठीक है ठीक है पीछे जाते हैं, ना आपकी ना मेरी, मैं पीछे चला जाता हूँ, मैं यहाँ आके रुक जाऊँगा। ये जो शेडेड पोर्शन है, ये पोर्शन में आके बैठ गया, मैंने बोला आपने बोला था मैं पीछे आ गया हूँ, अब आप मेरी बात मानो, आप भी थोड़ा सा मुझे स्पेस दे दो, बफर क्रिएट कर दो ताकि झगड़ा ना हो, क्योंकि मुझे पता है मैं ज़्यादा पावरफुल हूँ, मैंने आपकी ज़मीन पर कब्जा कर लिया। तो मैंने क्या किया, ज़मीन का एक छोटा सा टुकड़ा काट के अपने साइड में ला लिया, क्योंकि मेरी ज़मीन तो थी ही नहीं है, मैं तो घुसा था ज़बरदस्ती, पर आपने कॉम्प्रोमाइज़ मान लिया, अब थोड़ा सा टुकड़ा मेरा आ चुका है। अब मैं आज से पाँच साल बाद जब ये मामला ठंडा पड़ जाएगा, फिर ये आगे जाके यहाँ तक कब्जा मारूंगा, फिर आप कहोगे पीछे जाने मेरा एरिया थोड़ा और बढ़ जाएगा। तो I am cutting a small salamis, छोटे छोटे टुकड़े काट के कब्जा कर रहा हूँ, सलामी टैक्टिक्स। जैसे खेतों में अक्सर देखा जाता है, मेड़ बनाने के लिए लोग दूसरे की ज़मीन की मेड़ छोटी करते जाते हैं, फिर मेड़ बनेगी तो भाई उसकी ज़मीन का हिस्सा मेड़ में आ जाएगा। या फिर कुछ लोग मिठाई की दुकानों में जाके कहते हैं भाई एक स्वीट दे दो हमें चखने के लिए, टेस्ट करने के लिए, वो एक टुकड़ा खा लेते हैं। ऐसा करते करते कितनी मिठाइयाँ खा जाते हैं आधा किलो मिठाई खरीदने से पहले। So it's also sort of salami tactics. Now coming to the point, China वैसा ही कुछ कर रहा है इंडियन टेरिटरीज में भी। अभी तक इंडिया चाइना जब ये करता था कोई इसके खिलाफ खड़ा नहीं होता था, Indian military stood up to them. लेकिन अब ये इलाके में क्या चल रहा है, पांच लेवल पे था जहां पर बफर जोन बनाए गए, ना इंडियन आर्मी वहाँ पेट्रोल करने जाएगी ना चाइनीज आर्मी वहाँ पेट्रोल करने आएगी। उसके बफर जोन होते हैं बीच का इलाका, ठीक है, ये बफर जोन है, इधर चाइना इधर इंडिया। पांच ऐसी लोकेशन है सेंसिटिव जहां पर ये बनाया गया कि भाई हम भी नहीं आएंगे तुम भी नहीं आओगे ताकि हिंसा ना हो। लेकिन प्रॉब्लम यह है कहाँ कहाँ हो रहा है ये। तो पांच लोकेशंस थी, एक थी गोगरा हॉट स्प्रिंग का इलाका, गलवान वैली का इलाका, पेंगोंग सो लेक की बात हुई और पी पी सेवनटीन ए। तो ये सारी जो इलाके हैं जहाँ पर ये बात चल रही है, विवाद ये है कि इंडिया को ये करने के बाद पीस तो स्थापित हो रहा है, पर is India falling under the Galwan trap, in in the salami tactics trap? और जो अरेंजमेंट अभी तक की गई है, दो साल से शांति तो है वहाँ, क्योंकि बफर जोन में कोई पेट्रोलिंग के लिए जाता नहीं है। लेकिन समस्या ये है कि ये इलाका तो जनरली इंडिया का ही है एज पर इंडियन क्लेम। तो इंडिया क्या करेगी इसमें, हमेशा के लिए इसको मान लेगी स्टेटस को? ऐसा तो होने वाला नहीं है, नहीं मानेगी। इसके लिए जो एक सॉल्यूशन है, ये एक टेम्परेरी सॉल्यूशन है कि अपने बफर जोन क्रिएट कर देंगे, परमानेंट सॉल्यूशन तो है नहीं। परमानेंट सॉल्यूशन तब होगा जब एंगेज करोगे, एंगेज नॉट बंदूक के साथ, यानी आप डायलॉग्स में जाओगे, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करोगे, उसके नाम पर ही चाइना कहेगा आपको एक कदम पीछे हट जाओ, कॉन्फिडेंस आ जाएगा हमें कि आप सही हो। तो इंडिया उसको कैसे सॉल्व करेगी, इंडिया कैसे जो उनके टेरिटोरियल जो इंग्रेशन है चाइना की उसको रोकेगी, उसके बारे में बात की गई है। तो इनका कहना यह है स्कॉलर का, राइटर का, कि चाइना का टेरेन जो है वो काफ़ी एक्सेसिबल है। जो बफर जोन जहाँ जहाँ क्रिएट किए गए हैं, अगर आप मैप में देखो तो इंडिया यहाँ पर दौलत बेग ओल्डी के आसपास एयर स्ट्रिप बना रहा था, जिससे इंडिया काफ़ी ईजिली यहाँ पर अपने एयरपोर्ट्स और जहाज़ उतार पाता, फाइटर प्लेन्स, जिससे चाइना को थोड़ी दिक्कत थी।
गलवान के उधर हालांकि बहुत सारा पानी का इलाका है, ये पथरीला इलाका है, उसके उधर जो चाइनीज इलाका है, क्योंकि तिब्बत का region is like a plateau, और आगे भी उनके पास जो लॉजिस्टिकल सपोर्ट्स है बहुत अच्छा है, उनके पास ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनको ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है यहाँ आने की। एक दिन मन करेगा सब कुछ लेकर घुस जाएंगे, वहाँ से आना आसान है। इंडिया को बार बार इंश्योर करना पड़ेगा कि इस रीजन के आसपास दुश्मन की स्ट्रेंथ कितनी है, किस लेवल पे ऑपरेट कर रहे हैं पता रहे। तो इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है पेट्रोल करना और ये जताना कि देखो ये हमारी भी ज़मीन है। अगर आप पेट्रोल नहीं करते तो सामने वाले को लगता है उसी की ज़मीन है, और चाइना को तो लगता ही है। तो चाइना ने अभी तक कोई भी जो दो मेन एरिया थे, डेमचौक और डेपसांग, यहाँ पर उसने कुछ बात करने की कोशिश नहीं करी जहां पर इंडिया चाहता था बात करना, क्योंकि डेपसांग प्लेन में India is is a good position जहां इंडिया चाहता है इंश्योर करना कि भाई यहाँ पर ये कब्जा ना करे, क्योंकि बाद में आप लेह लद्दाख को कट ऑफ कर सकते हो इंडिया से अगर आपने एरिया कैप्चर कर लिया तो। तो यहाँ ऑथर ये कहना चाह रहे हैं कि जो पोजिशनिंग है अभी जो है उसमें डिसएंगेजमेंट तो हो रही है, लेकिन it's not a solution, it's a temporary tactic. क्या इंडिया को अभी इनकी बात मान लेनी चाहिए, डिसएंगेज कर लेना चाहिए? तो ऑथर कह रहे हैं कि नहीं, it is not a possibility, because अगर इंडिया ऐसा मान लेता है तो already India will go into Chinese hands, not completely, क्योंकि चाइना जो चाह रहा था ऑब्जेक्टिव वो एक तरह से पूरा हो रहा है। अब इंडिया को ये देखना पड़ेगा कि चाइना आगे क्या स्टेप उठाता है। जो डिसएंगेजमेंट हुई it is a positive sign, but it can't be taken as a concluding you know step, यानी ये काफ़ी नहीं है, टेम्प्रेरी स्टेप है। आप बात करना शुरू करो, इसका मतलब ये नहीं कि इंडिया अपने जो इंपॉर्टेंट एरियाज है उनको छोड़ देगा, क्योंकि आपको याद होगा जब ये शुरू हुआ था तब बहुत सारे सिपाही लेकर वो आ गए थे। अगला आर्टिकल बात करता है Food Security के बारे में, बफर स्टॉक बढ़ाने के बारे में। हमें पता है ये इस टॉपिक जी एस थ्री के अंदर आएगा, ये Food Security buffer stocks. India में आपने देखा हाल में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ा, और मैं जब Food Security की बात करता हूँ तो आपको पता है India is a food secure country, हमारे पास काफ़ी उत्पादन होता है, अब हम सेल्फ सफिशिएंट है। पर क्या इंडिया में Food Security का इशू अभी भी है? ये आर्टिकल क्लेम कर रहा है अभी भी है, क्योंकि इंडिया में जब महंगाई है वो थर्टी परसेंट से ऊपर बढ़ गई है फूड ग्रेन प्राइसेस की, जिसकी वजह क्या है, एक तो ग्लोबल जो इश्यूज चल रहे हैं वो ऑयल प्राइसेस की बात आ गई, यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट हो गया, फिर इंडिया में मानसून थोड़ा गड़बड़ हुआ, अगर पिछले साल प्रोडक्शन कुछ गेहूं की कम हुई थी हीट वेव्स के टाइम में, तो इसने इंडिया में फूड की क्राइसिस बढ़ाई है थोड़ी सी। हालांकि इंडिया में एन एफ एस ए है, नेशनल Food Security एक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनली रिक्वायर्ड है कि सपोर्ट करे गवर्नमेंट सबको, ये एक बेसिक एमिनिटी है, लेकिन इन रियलिस्टिकली Food Security का कंसर्न अभी भी इंडिया में बना हुआ है। वो कैसे है, इस आर्टिकल में बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि अब देखो इंडिया में ग्लोबल हंगर इंडेक्स पर रैंक एक सौ एक पे आ गई है। एफ पी ओ ने बोला कि भाई जो फूड प्राइस है थर्टी परसेंट बढ़ गई है। इंडिया हंगर स्पॉट में पाकिस्तान और बांग्लादेश और नेपाल से पीछे चला गया है। इसकी वजह यह कि तो इंडिया में बहुत लार्ज पॉपुलेशन है और इंडिया ने हालांकि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एफसीआई वगैरह एस्टैब्लिश कर रखा है, एनएफएसए है इंडिया में एक्ट बना हुआ, फिर भी जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। क्यों? जब हम कंसिडर करें कि what is food security. Food security में food sufficiency is just an option, यानी एक उसमें स्टेप है कि फूड सफिशिएंट आपका देश है प्रोडक्शन को लेके, रिक्वायरमेंट है तो बेसिक ग्रेन्स अनाज का सप्लाई किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा। लेकिन मुद्दा यह है कि क्या वो एक्सेसिबल है और क्या वो अफोर्डेबल है। इंडिया में एक्सेसिबिलिटी बढ़ाई गई है, बहुत कम दामों पर अब मिल रहा है ये राशन की दुकानों पर, और क्योंकि जब से जैम स्कीम आई है तो थोड़ा और ज़्यादा ये एफिशिएंट हो गया है। सबको अब जो नाम जिनका भी लिस्ट में दर्ज है, जो लेना चाहते हैं उनको टाइमली लीकेज कम की गई है, specifically after arrival of JAM, Jan Dhan Aadhaar mobile, और आपने इसको ट्रैक करना भी आसान कर दिया है। एक्सक्लूजन एरर इंक्लूजन एरर घट गए हैं। फिर बात आती है अफोर्डेबिलिटी की। प्रॉब्लम यह है कि एक बड़ा तबका ऐसा होता है जहां बड़ा तबका के सबको ही चाहिए होती है एक बैलेंस डाइट। अगर आप सिर्फ चावल और रोटी खिलाओगे ना तो it is not food security. एक बेसिक लेवल पे बैलेंस डाइट जो होनी चाहिए वो उपलब्ध होनी चाहिए और वो कैपेसिटी होनी चाहिए व्यक्ति के पास कि उसको खरीद पाए। ठीक है, थोड़ा प्रोटीन चाहिए, थोड़े मिनरल्स चाहिए, थोड़े विटामिन चाहिए। अगर चीज़ें जो है वो दाल के अलावा बाकी सब कुछ दो सौ दो सौ रुपये किलो हो जाए, पाँच पाँच सौ रुपये किलो हो जाए, तो आपके पास कैपेसिटी नहीं आप खरीद के खाओ, तो आपकी जो डाइटरी नीड्स हैं वो पूरी नहीं हो रही हैं। आपको बेसिक सस्टेनेंस के लिए, जीने के लिए जितना चाहिए बस उतना मिल रहा है। डाइटरी नीड्स जो है उसमें तो बहुत कुछ चाहिए, कैल्शियम चाहिए, विटामिन चाहिए, वो कहाँ से मिलेंगे? तो वो तो स्टेट गवर्नमेंट हमेशा नहीं देने वाली। उसके लिए भी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है अफोर्डेबिलिटी का। तो Food Security का concept is a multi faceted concept. केवल फूड अनाज पहुंच जाना is not enough, you need dietary complements. Complement मतलब जो फूड की आपकी हैबिट्स में जो रिक्वायरमेंट्स हैं डाइट को मेंटेन करने के लिए, उसकी भी अफोर्डेबिलिटी, उसकी अवेलेबिलिटी, उसकी accessibility, apart from overall food grain production and all that. तो इंडिया के मील्स में ये समस्या अभी तक बनी हुई है। फूड अवेलेबल तभी होगा जब सभी उसको खरीद पाएँ और एक्सेस को लेकर कोई बैरियर ना हो। स्टेट पे अगर आपकी डिपेंडेंस होगी तो वो पर्याप्त नहीं है। इंडिया में क्या क्या इसके लिए फ्रेमवर्क है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है क्या भाई? आर्टिकल 21 में राइट टू लाइफ के अंतर्गत आता है कि भाई राइट टू लाइफ और डिग्निटी में आपके पास राइट टू फूड है। फिर आपका एक एफसीआई के अंदर बफर स्टॉक बना हुआ है जिसको आप एमएसपी के थ्रू लेते हो और वेयर हाउस में जमा करते हो ताकि रिक्वायरमेंट हो तो आप उसका यूज़ कर पाओ। कोविड के टाइम में इंडिया में कौन सी स्कीम चली थी ताकि अनाज कई लोगों को मुफ्त में, कई लोगों को बहुत कम दाम में उपलब्ध कराया जा रहा था? मुझे बताइए कौन सी योजना थी, किसकी कल्याण योजना थी, क्या योजना थी वो? फिर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम इंडिया में एक पूरा, जिसके थ्रू इंडिया क्या प्रोवाइड कराता है, वीट हो, राइस हो, शुगर हो, केरोसिन हो, तो ये पीडीएस आउटलेट्स के थ्रू आप नमक, दाल सब प्रोवाइड कराते हो एक पॉइंट के बाद अगर उसकी कमी आती है तो। कभी कभी तो शायद टमाटर भी यूज़ हो जाए जिस स्थिति से टमाटर बढ़ रहे हैं। तो यहाँ बात ये हो रही है कि जो फ्रेमवर्क है वो है, लेकिन इज़ नॉट एफिशिएंट. अगर आपकी इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो अपने आप एक्सेसिबिलिटी का इशू हो जाएगा, अपने आप ये सब रहते हुए भी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप एक स्टेप जो आपका एनएफएसए था उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करो। एनएफएसए के अंदर क्या हो गया कि राइट बना दिया गया, आपके पास अधिकार है इसका। तो अभी एनएफएसए के अंदर 75% जो अर्बन रूरल पॉपुलेशन है, 50% अर्बन पॉपुलेशन आती है। इसके आपके बाद अंत्योदय अन्न योजना है, जो सबसे गरीब उनको 35 kilo food grain per month मिलता है पर हाउस होल्ड। फिर प्रायोरिटी हाउस होल्ड है जिनमें 5 K G of food grain per person per family per month मिलता है। ये है एनएफएसए का आपका कोर कहानी। और जो एल्डेस्ट वुमेन है फैमिली के, उन्हें हाउस का हेड बनाया गया है ताकि उन्हें राशन कार्ड इशू हो जा रहा है। इसका क्या मतलब है? ये सब करने से ये है कि आप वुमेन एम्पावरमेंट पर भी काम कर रहे हैं, आप जो सोशल हायरार्की है उसको ब्रीच कर रहे हैं, क्योंकि जो head of the head of the family women होती थी, मैन होते थे normally, now you are considering head of family being a woman. पहले आप मैन से ही बात करते हैं, तो गुड स्टेप। फिर बच्चों के लिए स्पेशल प्रोविजंस हैं, उनको न्यूट्रिशन मील मिलता है आईसीडीएस सेंटर्स पे, आंगनबाड़ी सेंटर जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर स्कूल में अपने mid day meal programme start किया है। ये सब step are good step. Despite of this India is facing a huge challenge food security का। क्या है भाई, एक तो सॉइल हेल्थ खराब हो रही है। सॉइल हेल्थ खराब होगी क्या होगा, फर्टिलिटी गिरेगी। क्यों सॉइल हेल्थ खराब हो रही है? एक तो केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, इसके अलावा डिफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। जो क्लाइमेट चेंज है इसकी वजह से क्लाइमेटिक्स बहुत ज़्यादा आ रही है, सूखे की बात हो गई, पानी की कमी हो गई है, इरिगेशन ढंग से नहीं हो पा रहा। जो भी आप हाइब्रिड सीड्स यूज़ करते हैं दे आर टर्मिनेटर्स, यानी एक बार ग्रो करने के बाद वो दोबारा उस फसल से जो जो अनाज उपजा उसी अनाज को दोबारा आप बो के एज अ सीड यूज़ नहीं कर सकते। वो सीड एक बार यूज़ होगा, जो अनाज निकला उसको आप खाओ, वो एज अ सीड यूज़ नहीं हो सकता। It's a that's a terminator. So terminator seeds आ गए, आप उससे और एक्सप्लॉइट कर रहे हो। इन जो ऑलरेडी अर्थ की 1/3 सॉइल है वो डिग्रेड हो चुकी है। इंडिया में लगातार डिग्रेडेशन बढ़ रहा है क्योंकि आपने वेटलैंड्स घटा दिए, इरिगेशन घटा दिए, केमिकल इन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो चुका है, वीड का थ्रेट बहुत ज़्यादा बाहर से आ चुका है। अक्सर आप देखते हैं कभी बलवम आता है, पिंक बलवम, कभी आप देखते हैं फॉल आर्मी आर्मी वर्म आता है। एक प्रॉपर फ्रेमवर्क नहीं है मैनेजमेंट का, बहुत ज़्यादा वेस्टेज है अभी तक फूड का। लीकेजेस डाइवर्शन आपने थोड़े से कम किए जैम के बाद, लेकिन अभी तक आप देखो तो जो चावल का सड़ना है या फिर गेहूं का सड़ना है बहुत ज़्यादा वो देखने को मिलता है एफसीआई के गोडाउन्स में, क्योंकि वो आर नॉट वेल बिल्ड. जो कोर्स ग्रेन है वो ग्रो करने के बजाय, क्योंकि एमएसपी ज़्यादा है चावल और गेहूं पर तो लोग वहाँ शिफ्ट हो रहे हैं किसान, उससे वाटर कम हो जा रहा है, वेस्टेज पचास हज़ार करोड़ का हर साल हो रहा है। क्लाइमेट चेंज की वजह से आपका मानसून इंपैक्ट हो रहा है, इसकी वजह से आपकी इरीगेशन इंपैक्ट हो रही है, Food Security का एक मेजर थ्रेट है। खरीफ क्रॉप जब ग्रो होती है तब क्या होता है, वाटर अवेलेबिलिटी का बड़ा समस्या आती है सर्दियों के टाइम में, ठीक है। सॉरी, खरीफ क्रॉप कब ग्रो होती है बताइए मुझे, ख-, गर्मियों में सर्दियों में? मैंने मिस्टेक करी है, आप मिस्टेक कर रहे हैं। खरीफ क्रॉप कब ग्रो होती है और रबी क्रॉप क-, कब ग्रो होती है majorly in major part of country, और जायद क्रॉप्स कौन सी होती है, चेक करते हैं आपको कितना याद है। तो इंडिया में देखा गया कि अगर खरीफ क्रॉप है या फिर रबी ही ले लो, तो जब उसकी कमी दिखने लगती है इंडिया क्या करता है, एक्सपोर्ट को बैन कर देता है उस चीज़ का। हमने देखा चावल जो था उसको कुछ दिन एक्सपोर्ट बैन किया, वीट का एक्सपोर्ट बैन किया और इवन शुगर का एक्सपोर्ट बैन किया गया था। वो जो हो रहा है, is it good for the economy? No, it is not. It is not good for agriculture even, क्योंकि एक पॉइंट के बाद आपके किसान के पास जो ऐसे इंसेंटिव था ग्रोथ का, अर्निंग का, वो कम हो जाता है। सो, ये आपने लोकल Food Security इंश्योर करने के लिए बैन लगा दिया, on that front that's right, but India को रिक्वायरमेंट है कि इससे ज़्यादा निकले और सप्लाई चेन अपनी सही करे। अभी रिसेंटली क्या हुआ, वर्ल्ड ऑर्डर में चेंज आया, सप्लाई चेन टूट गई Russia, Ukraine is a major food grain provider to whole of Europe. तो इंडिया को अगर कभी रिक्वायरमेंट होती, कोई थोड़ा मोड़ा सामान बाहर से मंगवाना था तो बड़े ईजिली मिल जाता था। Already India is a food sufficient country, लेकिन इंडिया को ऑयल सीड्स, पल्सेस और कुछ फ्रूट्स भी इवन कभी-कभी मंगवाने पड़ते हैं बाहर से। अब क्या है कि भाई यूरोप में जब इन सब चीज़ों की कमी आ रही है तो यूरोप के देशों के पास है पैसा, वो पैसा ला के महंगी महंगी दरों पे चीज़ें खरीद ले रहे हैं, स्पेसिफिकली वीट, क्योंकि वीट रशिया यूक्रेन से मेजर सप्लाई होता था। इन्होंने सी रूट खराब कर दिए, सप्लाई चेन बिगड़ गई, तो यूरोप और वेस्ट एशिया के देशों के पास सप्लाई कम हो गया, तो उन्होंने बाकी बफर स्टॉक जहाँ जहाँ थे उठा लिए। अब अगर इंडिया को रिक्वायरमेंट होती, इंडिया के पास कैपेसिटी नहीं थी कि इंडिया खरीदे तो बहुत महंगा पड़ता, एक्सचेकर में बहुत लोड पड़ता, बहुत पैसा पे करना पड़ता, इसलिए इंडिया ने अपना एक्सपोर्ट बंद कर दिया। इसको सुधारने का तरीका यह है कि इंडिया जो अपनी वीट की ग्रोथ है या जो अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है उनको भी ग्लोबल सप्लाई चेन में ले आए ताकि फार्मर्स को उसका फायदा मिले। लेकिन India needs to be ensured कि एटलीस्ट जो Food Security का डायमेंशन है उस पर किसी ग्लोबल इवेंट की वजह से इनके लोगों के पास था-, थाली में खाने की कमी ना रह जाए, और ऑब्वियसली जो डाइटरी नीड्स हैं उसको पूरा करना तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए रिक्वायर्ड है कि इंडिया सस्टेनेबल फार्मिंग की तरफ जाए, जहां टेक्नोलॉजी, बेटर आउटपुट, इंडिया को यील्ड बढ़ाने की रिक्वायरमेंट है, इंडिया को इरिगेशन फैसिलिटी बेटर करने की रिक्वायरमेंट है, जो हमारा, अ, फर्टिलाइजर का यूज़ है उसको और ज़्यादा एफिशिएंट बनाने की रिक्वायरमेंट है। ये सब करने के बाद इंडिया बेहतर तरीके से आगे बढ़ पाएगा। There is need to establish special agriculture zone through ICT as well. Crop monitoring करो, फसल की इंश्योरेंस होनी चाहिए जो ऑलरेडी गवर्नमेंट दे रही है, उसमें और ज़्यादा मॉनिटरिंग और बेहतर आउटकम की रिक्वायरमेंट है। इसके लिए आप क्या करेंगे भाई, आप और प्रिसाइज एग्रीकल्चर करेंगे। प्रिसाइज एग्रीकल्चर कैसे होगा? जब आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। जो ज़मीन की रिक्वायरमेंट है, सॉइल हेल्थ कार्ड का प्रोग्राम इंडिया ने लॉन्च किया, but it has not been that successful. तो जो ज़मीन की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप उसको चीज़ें दो। जो राशन कार्ड है उसी के तर्ज पर आप आधार सीडिंग करो, यानी राशन कार्ड को आधार से लिंक कर दो ताकि कोई भी व्यक्ति जिसको रिक्वायरमेंट है खाने की वो पीछे ना रह जाए। तो एस डी जी टू की रिक्वायरमेंट पूरी जाए। डायरेक्ट बेनिफिट स्कीम जो स्टार्ट हुआ जैम के अंतर्गत, ये एक बहुत अच्छा स्कीम है जिसके तहत पैसा सीधा लाभार्थी को पहुंच जा रहा है और वो उससे अपने चॉइसेस को डिसाइड कर पाते हैं। तो इसी को क्या हम जो हमने पहले आर्टिकल में बात करी ओल्ड एज पेंशन की, वो पूरी नहीं हो सकती, वो भी आप इससे जोड़ सकते हो। लेकिन जैम ट्रिनिटी जो है उसने बहुत ज़्यादा मूवमेंट को ईजी किया है। अब ईजिली और ज़्यादा बेहतर तरीके से अब ये भी एक स्टेप किया गया था कि कोई भी अगर व्यक्ति है वो ration card, one ration card one nation one ration card scheme के आने के बाद देश में अगर कोई व्यक्ति काम करने कहीं भी जा रहा है तो वहाँ से अपना राशन ले सकता है। That's a good step again which again showcases food security का एस्पेक्ट। फिर फूड स्टॉक होल्डिंग को आपको कम्युनिकेशन चैनल्स के थ्रू स्टोर हाउसेस को बेटर बनाना पड़ेगा, टारगेट रखना पड़ेगा, उनको ढंग से मेंटेन करना पड़ेगा, एक अम्ब्रेला अप्रोच रखनी पड़ेगी जिसके थ्रू इनइक्वालिटी घटे, फूड डाइवर्सिटी रहे और जो इंडिजिनस स्टेप है वो भी हो पाए। ये स्टेप करने के बाद ही इंडिया बेटर तरीके से आगे बढ़ पाएगा, ग्रीन इकोनॉमी मेंटेन कर पाएगा। तो ये काफ़ी डेप्थ में हमने बातें करी ब्रॉडली। ये सारे टॉपिक्स आपको मुझे उम्मीद है पता ही होंगे जो हमने लास्ट के पॉइंट में डिस्कस किया, इसलिए मैं थोड़ा तेज़ बोल रहा था, जल्दी जल्दी बोल रहा था। तो ये था आज का लेक्चर, आज के लिए इतना ही। I hope you like this lecture and keep on watching onlyias. Thank you very much.